Hari Om. भगवान जी के खूब सारे आशीर्वाद आप सबको। कल जो टॉपिक दिया था आपको, रिश्तों को कैसे सुधारें, कौन-कौन रिश्ते हमारी जिंदगी में आते हैं कर्मों के कारण। आज भी मैं dada laxmi bhagwan जी के सत्संग में 35 ईयर हो गए हैं, 35 सालों से भगवान जी से जुड़ी हुई हूँ। सब अनुभव किए हैं रिश्तेदारों से, लोगों से और उनके ज्ञान के तरीके से जब समझा है कि हर रिश्ता प्री डिस्टाइंड है, प्री डिस्टाइंड है। क्वेश्चन था कि ये आदमी मुझे इस घर में ये इंसान दुखी क्यों कर रहा है, क्या कोई karmic रिलेशन है। एक इंसान को बहुत दुखी हो रहा था अपने कर्म प्रणाली से, वो जानना चाह रहा था कि ये क्या कारण है। तो जो भी घटित हो रहा है वो कहीं ना कहीं हमारा कनेक्शन है, चाहे हमारे कनेक्शन माता पिता से, प्रेमी प्रेमिका, चाची ताई बुआ चाचा जी ताया जी सगे संबंधी, सभी का कोई ना कोई रूप में हमारे साथ कनेक्शन है, है ना ट्रू। अभी तो हम सब जान गए ना भगवान जी का ये कर्म कहानी जो हमको दिखाई है उन्होंने। जो भी कुटुंब बनता है हमारा इतना बड़ा, वो भी हमारा कनेक्शन है। भगवान जी ने बताया तेरे ही कर्मों का खेल है। अभी वो कर्मों की चेन जो भगवान जी ने हमें तोड़ाई है इस बारी कि मोह नहीं तुम प्रेम करो। और ये सब रिश्तों को देखते हुए अभी हमने कैसे इनसे डिस्कनेक्ट होना था। ज्यादातर क्या होता है, रिश्ते लेने देने के हैं, जिससे लिया था वो देने आ गया, उसी का कनेक्शन था और कुछ भी नहीं था। इस कारण से हम मिले थे। उसके कितने एपिसोड बताए हैं। कोई बच्चा बन के आया, बीमार हुआ, हॉस्पिटल में गया, उधर उसका पैसा खर्च हुआ और बस वो उसके बाद चला गया। कल भी था कि वो 1 रुपया तक बचा था और वो उस देने के लिए आया था। कुछ हमारे रिश्ते होते हैं प्यार वाले, खुशी वाले, जिसमें जैसे हमें गुरु मिल जाते हैं, टीचर मिल जाते हैं। कितने टाइप के गुरु टीचर होते हैं। क्योंकि जब मेरी इच्छा हुई कि मैंने दोबारा इस दुनिया में नहीं आना है, तो भगवान हमारे पे कृपा करता है कि ये इंसान अभी समझ गया है, सच को जान गया है और इसने दोबारा जन्म नहीं लेना है, तो वो हमें गुरु भेज देता है दादा लक्ष्मी जैसे। कुछ पिछली यात्रा के लोगों के कनेक्शन होते हैं, कईयों के साथ हमारे इतने प्यार भरे रिश्ते होते हैं, कईयों को हम सुनते हैं, प्यार से रहते हैं। कई गुरु हमें ऐसे प्यार वाले मिलते हैं जो हमारे पर इतनी मेहनत करते हैं, जिनको मिलकर हमें बहुत अच्छा लगता है और हमारी प्रोग्रेस होती है।
ये भी क्या होता है, जब भी हम पहली बार गुरु से भी मिलते हैं तो इंट्यूशन आती है ना अंदर से कि हाँ हम इधर ही मुझे पसंद आ रहा है, मुझे अच्छा आ रहा है। ये भी तो गुरु भगवान करता है। कल भी मैंने बताया था चार टाइप के लोग हैं जो हमें मिलते हैं। एक तो ऋण देने वाले, जहाँ धन नष्ट किया होता है हमने किसी का, वो अपना लेने आते हैं। जमीनें हमने उनकी खराब की होती हैं, वो वो पुत्र बनकर संतान बनकर पैसा वेस्ट करने आते हैं। अपना जितना भाग उनका पैसे का था वो खत्म हुआ और फिर खत्म हो गया। कोई बिजनेस पार्टनर बनकर आए हैं, जमीन जायदाद ली, छीना, जमीनों को छीना, वो करने आए हैं। फिर उसमें एक थे, बहुत शाहूकार थे, उन्होंने अभी तक उनको घर नहीं मिलता था। उन्होंने पिछले जन्म में इतने शाहूकार थे, उन्होंने लोगों की जमीनें छीनी हुई थी। कहते हैं इस बार दो तीन लाख तो उनकी सैलरी थी हर महीने की, फिर भी पूरा जीवन भर उनको घर नहीं मिला, किराए पर ही रहे। जहां भी वो घर देखने जाते कोई ना कोई पंगा हो जाता था उनके साथ। तो किसी ने दिखाया तो पता चला कि उन्होंने जमीनें छीनी हुई थी, जिस कारण से उनको इस जन्म में घर नहीं मिला था। वो अपना घर ले ही नहीं पाए इस जन्म में। कभी किसी की जमीन पर कब्जा कर लिया था, उसका उसका मूल्य चुकाने आए। फिर वो अगर किसी व्यक्ति को तुमने तीन साल तक धोखा दिया होगा, वो तीन साल तक तुम्हें भी धोखा देगा, शादी होगी तुम्हारे साथ और वो चला जाएगा धोखा दे के। ये भी हुआ है। पार्टनर बनकर आया और हमेशा के लिए दुख दे के चला गया। तो कौन कौन से इंसान घर के अंदर प्राणी आए हैं जो इतना दुख दे रहे हैं और कर्मों की कहानी का पता नहीं चल रहा था। फिर एक कट्टर शत्रु होते हैं, कोई ऐसे व्यक्ति वो किस, कभी किसने बोला होगा मैं तेरा बदला जरूर लूंगा, वो दोस्त बनकर आ जाएगा और आया दोस्त बनके और गया बदला लेके दुश्मन बनके। कोई ना कोई लेने देने का हिसाब था सारा, लेके चला गया। कईयों को बेइज्जती करी होती है हमने, दुख दिए होते हैं, क्या क्या नहीं करा होता जब तक हमें सत्संग नहीं मिला होता है। कितनी टाइप के ये karmic रिलेशनशिप हैं हमारे। के न्यूट्रल होते हैं रिश्ते जिसमें ना लेना ना देना, जो बोया था वही काटा। वो इंसान कुछ भी नहीं करेगा, बेटा बन के भी वो कुछ नहीं करेगा, ना कमाना है ना लेना है, सिर्फ बैठ के खाना है उसने। वो दुख भी नहीं देगा, कुछ भी नहीं करेगा। और ये कितना बड़ा दुख होगा कि उसने कुछ करना ही नहीं है।
ये सारा खेल जो हमने भगवान जी के सत्संग में समझा कि तेरे साथ ही क्यों, तेरे साथ ही क्यों, तुझे ही ऐसा इंसान क्यों मिला, क्यों ऐसी पत्नी क्यों, ऐसा पति क्यों। भगवान जी के पास कोई रोने आता, कोई बोलता, बोलते तेरे साथ क्यों। मैं एक तो मेरे सामने की बात है, मैंने पहले भी बताया है, मैं भगवान जी के पास में इधर बैठी हूँ, इधर एक लड़की है, लड़की नहीं लेडी है, सम 35-40 इयर्स ओल्ड, बड़ा मुंह ढीला डाला करके बैठी है। तो भगवान बोलती, भगवान जी मेरा जेठ इतना पैसा खा गया। भगवान बोलते चुप कर, तूने पिछले जन्म में खाया था और अभी वो खाने आया, चल हंस, सीधे बोल दिया उसको। तो जब ब्रह्मज्ञानी गुरु आया है हमें समझाने, तो क्या हमारा फर्ज नहीं बनता है ये सब समझने को? अभी तो हम रुक जाएंगे ना, खाली छीना झपटी का नहीं है, निंदा चुगलियों का है, सारा टाइम हम बातों में पड़े हैं। अभी व्हाट्सअप है तो फ्री में है, तो बस उसमें भी हम क्या कर रहे हैं, कितना हम भक्ति ज्ञान से छूट गए हैं सारी चीजों से। तो ये सब खेल इसके बीच में आ जाता है। अभी छूटना कैसे होता है, इसका इतना प्यारा खेल है, मैं आपको बताती हूँ। जब हम भगवान जी के पास गए, भगवान जी ने, हम सब रोते हैं, हमारे बच्चे का क्या होगा, हमारे पति देव का क्या होगा। भगवान ने बोला गुरु को सौंप दो। तो हमने खाली शब्द सुन लिया होगा, सौंपा नहीं होगा। दूसरा तरीका जो होता है सौंपने का, उसका जो रिश्ता मेरा, चाहे बड़ा प्यारा बेटा है मेरा, इतना प्यारा है, अभी उसके साथ भी तो मैंने कट करना है ना। उसकी जो रॉड कॉर्ड मेरे साथ जुड़ी हुई है, उसको मैंने क्या करना है, काटना है और भगवान को सौंपना है। हे भगवान, अगर कल तक भी आप सबने नहीं करा था, हमने तो करा था, इसलिए हम सुखी बैठे हैं, आप भी कर सकते हो। भगवान ये बच्चे तुम्हारे हैं, आपका बीच में से मोह, मैं 100% गारंटी देती हूँ वो निकल जाएगा। और बीच में जहाँ गुरु को बिठाओ, जहाँ कृष्ण को बिठाओ, इधर वो इंसान है, बेटा है, बीच में कृष्ण जहाँ गुरु है और इधर तुम हो एक कोने में, उसके बीच में से वो कॉर्ड उनके साथ टूटी है और कृष्ण बीच में भगवान आ गया, गुरु आ गया, जिसको भी आप मानते हो। फिर हमारा रिश्ता अभी आत्मिक रिश्ता है, अभी वो बेटा है या कोई भी है, उसकी हमने प्यार सेवा सब करनी है, लेकिन हम उसमें से उठ गए हैं। बहुत प्यारा है, साजो भाई ने बोला हुआ है, राम को तजूं ना तजूं ना बिसारूं तो गुरु को। गुरु ने, हरि ने मुझे जन्म दिया, गुरु ने मुझे आवागमन से छुड़ाया। हरि ने पांचों तत्व दिए, गुरु ने ब्रह्म ज्ञान देके मोक्ष का रास्ता दिखाया।
ऐसा ही बाहर का सूरज भी हमारे हृदय के अंदर जगे, सब ब्रह्म पद पे आ जाएंगे। कितना मजा हो गया। हमने सारे उन दोस्तों को, उन दुश्मनों को, उन सबको हमने धन्यवाद देना है जिन्होंने हमें दुख दिए थे, क्योंकि उसके कारण हम भगवान की तरफ आए हैं। तो कितना मजा आ गया प्यारे बच्चों। ठीक है, Hari Om. खूब सारे आशीर्वाद, खूब खूब सारे, सो that आज ही आप जितने भी थोड़े बहुत मोह में हो निकल जाएं। खूब सारा प्यार सेवा करो और बोलो जी भगवान जी के बच्चे हैं, मेरे नहीं हैं। फिर आप फ्री हो गए जन्मों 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 के लिए।